तो यह मेरा फर्स्ट वीडियो और ब्लोग कह सकते हैं जिसमें मैं आपके साथ बोल के डारेक्ट शेयर करूंगी चीजें अभी मैं अपने घर के नजबीक एक पार्क में आई हूँ और आपको भी इस पार्क की स्यार कर गाऊंगे कि यहां पीछे कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है और काफी शोर आ रहा है तो यह एक बात नोटिस की है ब्लॉगिंग को लेकर पहले मुझे लगता था इतना इजी वर्क है कि आजकल हर कोई ब्लॉग बना रहा है लेकि सच में बहुत मुश्किल काम है क्योंकि आप जब और ट्राय करते हो बोलने की तब ऐसा लगता है आपके शब्द खतम हो गए है मैं आपके पास वर्ट्स है ही नहीं है क्या बोलें सीरियसली बहुत डिफिकल्ट काम है और पता नहीं मेरी यह जर्णी कैसी रहेगी क्योंकि आजसे मैंने शुरुआत की है और यह मेरा पहला ब्लॉग है तो लेट सी क्या कैसे रहेगा पर यह अच्छा एक्सपीरियंस है मिदलम मुझे अच्छा पीर हो रहा है कि मैंने कम से कम सोचा इस पारे में कि मुझे ब्लॉग बनाने चाहिए और मैंने शुरुआत की है अपने घर के निल्सबीक एक पार्क से यह मेरा चोटा इस व्लॉग रहेगा जिसमें मैं आपको यहां पिक्या इस समय में हो रहा है यह सब चीज़े दिखाऊंगी तो इस व्लॉग से मैं जिस्ट शुरुआत कर रही हूं अपने बाकी ब्लॉग्स के लिए और मेरे लिए यह सब आइम एक लर्निंग है यह और मैं चाहती हूं कि आप सब जो भी इस वीडियो को देखें तो मुझे गाइड भी करें कि मुझे और क्या चीज़े करनी चाहिए जिससे मैं अपने व्लॉग को और बहर तक बनाऊं और और मेरे अलावा जो और लोग सोच रहे हैं व्लॉगिंग करने के बारे में कि बहुत सारे लोग और बना रहे हैं बट और ऐसे कुछ लोग हैं जो चाहते हैं बनाना लेकिन समझ नहीं आता है कि बनाए कैसे कहां से शुरू आत करें तो मैंने तो चलो शुरू कर लिया लेकिन जो भी शुरू नहीं कर पाए हैं अगर आप मुझे थोड़ा टिप्स द बनाना चाहते हैं वो भी एक लर्णिंग जो है वो एक लेसन उनको मिल जाएगा कि किस तरह से शुरूआत कर सकते हैं बाइदवे यह बताना मुझे मत बूलना कि यह वाला व्लॉग आप सब को कैसा लगा है अच्छा बूरा जैसा भी आपको लग रहा होगा कम आई मीन बत को और अच्छा करना है और बाकी रही शब्दों की बाद वो तो दीरे-दीरे ही होता है आई नो बाइदवे मेरा नाम विशाखा शर्मा है और मैं हिमाचल की रहने वाली है यह जिस फर्स लॉग है मैं दीरे-दीरे स्टोरीज पताऊंगी और आशा करती हूँ कि आपको मेरा यह ब्लॉग पसंद आएगा क्योंकि यह मेरी ज़स शुरुवात है और मैं चाहती हूँ कि मेरी शुरुवात में मुझे आप सबका सपोर्ट मिले तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो आप मेरे वीडियो को लाइक शेयर कॉमेंट जरूर करें ताकि मुझे भी अच्छा लगे कि हा मैं कुछ बना रही हूँ और लोगों को आप में लोग कनेक्ट कर रहे हैं क्योंकि सीरियसली मुझे नहीं पता आइमीं कि मैं किस तरह से स्टार्ट करूँ वीडियो किस तरह से एंडू का मेरा वीडियो तो क्योंकि यह मेरा पहला ब्लॉग है यही एक में रीजन है मेरे फ्रेंड सालांकी मुझे बोलते रहते हैं कि तुमको इस तरह से शुरू करना चाहिए और और अपने यूट्यूब पे कुछ वीडियो अपलोड किये हैं लेकिन उसमें मैंने पहले रिकॉर्ड किये हैं औ और मैं चाहती हूं कि मैं आप डारेक्ट वीडियो बनाऊं और बोलूँ क्योंकि बहुत टाइम भी बचता है यार क्योंकि पहले शूट करके फिर वोयर्स ओवर करने पर रहता है आई मिन आप फिर से वह काम उजाता है जादा वाला और अकर मैं और लेडी इस तरह से शु पता दीरे दीरे मुझ में इत्मा confidence ला जाए कि मैं एक दिन लाइवा आजाँ एक दिन लाइवा आजाँ सिरियोस्ली और आपको पसंदा रहा है आपको अच्छा लगा है या नहीं यह बताना प्लीज मुझे मत बूलना कमेंट सेक्शन में जरूर अपने कॉमेंट्स लिखना और गाइडेंस जरूर देना ताकि मुझे और क्या इंप्रूम्मेंट करनी चाहिए अपने व्लॉग में पैसे और लेडी कापी लोग मुझे देख रहे हैं जो पार्ग में घूम रहे हैं तो नववस्मेस थोड़ी तो फील होती है जादा नहीं होती ह है लेकिन हाँ यह अलग बात है कि जब आप व्लॉगिंग करते हो तब आप शब्द सीरियसली भूल जाते हो बटाइटिंग एक बार जब शुरू हो जाएगा तब आपके शब्द भी धीरे-धीरे आपके आपको मेंस आने लगेंगे इसे तो ही इंसान को शब्दों का ज् थोड़ा बहुत होता ही है जादा नहीं बोलूंगी क्योंकि मैं भी बस लेर्नर हूं सीख रही हूं और इस वीडियो के त्रुबी में सीख ही रही हूं बस बात यह होती है कि जब आप बोलना शुरू करते हो गैम्रा के सामने तब कई बार कुछ लोग शाय फील करते हैं कि कैसे बोलेंगे और यह भी रहता है हम बोलते हूं कैसे लगते होंगे हालंकि केम्रा में हम देख सकते हैं अपने आपको पिर भी ये तो फील होता ही ऐससे बावं रहंगे कोई बता दें कैसे लग रहे हम कैसे बोलते होई लग एक ढ़ा से रहेसे नंई तो पता है जब भी आ सोचती कि अनुझ एक महीता हुए मुझे भी यह रहता है कि ओवरोल सब चीजे कैसी दिख रही हैं मेरे पूरे फ्रेम में जैसे आप भी ये वाला फ्रेम देख सकते हो कि पूरी चीजे जहां मैं घूम रही हूं जहां का मैं ब्लॉक बना रही हूं सब चीजे पॉफेक्ट दिखनी चाहिए ये मेरे दिमाग में था लेकिन मुझे लोगों को नहीं नहीं जगे दिखाना जाय किसी भी चीज का एकसपिरियंस आप करना चाहते हो और लोगों को अपने आप से कनेक्ट करना चाहते हो तो आप जैशुरू करो इतना मत सोचो कि कैसे करें आज कल मुझे लगता है ऐा है सच में सबकी पास फोन है जोटे सः जो मुझे लगता है कि लोगों को ना जाधा सोच कर जस शुरुवात कर देनी चाहिए को लगता है वैसे में यह सोच रही थि कि यह वीडियो मैं कैसे शुरू करूंगी है कैसे end करूंगी क्या बोलूंगी कि इनले कितना बोलूंगी और च्प्त मेरे को इस समय निकलेंगा मुझे और मैं अभी चेक कर रही हूं मेरी स्क्रीन पर लगभग 8 मिनेट्स हो गये हैं इस वीडियो को शॉट करते हुए इस वीडियो को शूट करते हुए माइगाड देखो बुरा मत माना और हसना बिलकुल मत अगर मैंने कुछ शब यलत बोल दिया है क्योंकि ये आफ्टर ओल मेरा फर्स्ट एक्स्प्रियेंस है ब्लॉगिंग का और नवस हूं मैं ऐसा नहीं है अगरी मैं बोल रही हूं तो नवस नहीं हूं नवस बिलकुल हूं इसी वज़े से कुछ शब्द इधर उधर हो सकते हैं पर था मुझे जल्दी रियलाइज हो जाता है कि हां मैंने इस शब्द गलत बोला वर इस वीडियो में कुछ अधिक नहीं करने वाली में भी थोड़ा बहुत अधिक करूंगी जादा नहीं करूंगी क्योंकि ये मुझ तो फोफुली मैं अच्छे वीडियो बनाऊंगी जैसे शायद ये भी बनाया है तो और वैसे अभी मेरे वापस जाने का अधिन घर वापस जाने का भी समय हो गया है तो प्लीज मत भूलिएगा कॉमेंट सेक्शन में मुझे ये बताना कि मेरे व्लोग आपको कैसा लगा प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा और शेर तो बनता ही है यार और यहां साइड में अभी कंस्ट्रक्शन का जो काम चल रहा है उसकी वेज़से अभी थोड़ा भी शोर बढ़ने वाला है युकि डेली मेरे घर के पास यह आवास में सब्सक्राइब जरूर के सब्सक्राइब अब यहां पार्क में हूँ और यह बिल्कुल पार्क के साइड में है तो यहां ज्यादा शोर आ रहा है तो तिल दिन हम फिर मिलेंगे मेरे नेक्स व्लॉग में और तो और बडिन भाई- भाई recommend शके सूर रहाच नें evidence के सब्सक्राइबध्dro Clark हुआं है आयाओ। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो Guide